दोस्तों लैप्टेक्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं नासर और मेरे साथ दिलदार सर है तो आज हम लोग एक देखें ये केस है ये नो पावर में है किसी डीलर के पास से हमारे पास आया है तो आईए मैं आपको डेमुस्ट्रे करवाता हूं कि क्या क्या पॉसिलिटी हो सकती है तो क्या लिखावा है कुछ लिखावा है कि नो पावर ओन लास्टम तो ये लिखावा है किसी कस्टमर को होगा उनके तो ये क इसका पर देखा है जैसे कि आपका LAD 704 बगर होता है बस उसी कटेगरी का ये बोर्ड है और मैंने देखा है कि इसमें बहुत सारी प्रोड्लम सीप्यू बहुत महार शौट निकलता है और इसका एरिया इतना गंदा क्यों हो रहा है तो सारे उनीकी बोर्ड है मेरे पास यहां है और कुछ यूपी से है एहमदावाद से है अलग अलग जिगह से बोर्ड आते रहते हैं एपल के बोर्ड बंबे से आए वे हैं तो यह आप लोगों के लिए मैंने सोचा कि थोड़ा टाइम निकाल लो कि केस स्टड़ी कुछ बना दूँ आपके लिए ताकि आपके लिए भी हेलफुल हो जाए तो सबसे पहले इसको खोलेंगे यहां पर कुछ ज्यादा मुझे गंदल गंदगी नजर आ रही है और पार्ट नमबर आप देख सकते है एले हाइफन ए आट सो एक तालिस ए आट सो एक है इसमें बहुत सारा मॉडल आता है 901 भी आता है ठीक है धिया बहुत जादा लगता है किसी ने इसके बढ़न पोलिशत किया है लगता है दीबा वाली आने वाली है तो पूरा ही इसके अंदर बर्जर पेंच से बटें किया गया है इसके उपर है तो चलेब soft mau देखते है किछान किया इसमें साइल से पहले हम लोग इंजक्ट करते है पा कि IO और LDO एरिया सही है अब रही बात कि ON हो रहा है कि नहीं देखने में तो गंदा लग रहा है देखते हैं शायद ON ही हो जाए बिल्कुल नहीं ON हो रहा है जर्ड़ा देखते हैं अउन पर वोल्टेज है चुकि इसमें जितने भी बोर्ड होते हैं HPK अभी जो आ रहे हैं जैसे 701P 704P 703P 702P या LA E-Series में जितने भी आ रहे हैं इसमें आपको 3.3V और 5V यही पर दीवी है और यह आपकी सस्पेंड होती है यानि आपको यहां पर 35 नहीं मिलेगी कब मिलेगी जब यह बोर्ड अन ह होगा पहले सस अन होगा सस अन से आपकी 35 अक्टिवेट होगी तो अन आपर वल्टेज एल्ड यह हमें बिलकुल मिल रही है और इसको जब मैं अन कर रहा हूं तो यह डॉन भी हो रही है यानि लो हाइव भी हो रही है फिर भी यह आ नहीं हो रहा है तो यही कंडिशन है तो हम क्या से चेक करेंगे इसको अच्छा इसके अंदर के भी 92 डी लगी है और यह प्रोग्रामिबल है ठीक है तो ल्डियो तो बन रही है आयो की सिगनल भी चेक कर सकते हैं लेकिन सबसे पहला तरीका मैं अपना यूस करता हूं बिना पावर के आटीसी में चेक करना चाहूं ठीक है तो यह एक मैं कोईन से अपना यूस कर रहा हूं ठीक है और तरीका यह है कि जब भी आप किसी बोट को स्टार्ट करिए तो पहला नंबर ही रटीसी का होता है तो रटीसी की वोल्टेज सही है कि नहीं 2.7 और 2.7 बिल्कुल सही है रटीसी रिसेट और ऐसा रटीसी पच् Gray की तो ऐटीस कीलो हट्स भी हम चेक कर लेते हैं ठीक है तो अगर आपको डीस अष्ञाने में प्रॉबम आती है यह अगर आपको डीस अचाहिए तो आप दी एवर नंबर पर कॉंटेट कर सकते हैं हम त्वी बी में सेटे Completely हैं आ। तूस भी सेटें हैं आइसी भी से अगर अगर बात करनी ए तो दिल्दाब उसर का नंबर और एक हमारे लैटेक्स के ऑफिस का नंबर होगा उस नंबर पर आप उस नंबर पर आप kon invece कर सकते हैं तो DSO को चुराने में अगर आपको तखलीफ होती है तो आप जरूर आप इसका पर्टिकुलर वीडियो हमसे ले सकते हैं तो अभी मैं सिर्फ नर्मल सेटिंग पर टेस्ट मॉड पर चेक कर रहा हूं और देखोंगा कि क्या हमें 32 kHz मेली है नहीं मिल रही है कोई इन्फर्मिशन नहीं है तो थुला सा मैं सटिंग कर लेता हूं इसकी तो अब मैं एक बार इसको फिर से टेस्ट मॉड पर चेक करूंगा और यह देखिए हमें ना तो इंपुट पर ना ही और पुट पर कुछ मिल रही है देखें जरा क्या है यह फ्रिक्वेंसी तो नहीं है यह ठीक है हलाके टाइम बहुत कम है 20 मिली वोल्टेज है तो यह कुछ भी नहीं है यह इसको आप बोल सकते हैं नॉइस बोल सकते हैं यह एक नॉइस है तो हमें यहाँ पर यह काम नहीं कर रही है और अगर आप गौर से देखें तो मुझे भी क आपके बैक के सिशogenous टूता हो है गिसाई फीजिएट निपाई पोताई होने पर इसका यह यह शीशा टूता है अब भी शीशा तोटने के बज़े से में छूपी क्रिस्टल के अंदर एक वेफर होता है और यह वेफर ज protrी उनुपा, अब अगर अगर में नहीं current यह पीसेच नहीं निकाल रहा है या दूसरी क्या हो सकती है यह receiver खराब हो गया है यह कि जो crystal है यह एकसेप नहीं कर रा है उस current को तो सबसे पहले तो तरीका यह है कि crystal को ही हम change कर देखेंगे कि हमें ऐसा लग रहा है कि physical भी देख रहा है यहां पर तो अगर इसके बाद भी हमें नहीं मिलते हैं कि कोई एक RTC की सिगनल वो पिसकी सऽ काम नहीं कर रही है या अगर सारी सही काम कर रही है तो इसकी जो ok race जो जो ओती है 256 गोरा की जो आ घ्राप हुई है तो पूरा यूनिट आपको चेंज करना पड़ेगा और अगर ये सही है क्रिस्टल खराब है तो क्रिस्टल चेंज करने के बाद हमें 32 kHz मिल जाएगा बोर्ड अन हो जाएगी तो सिंपल है ये सिंपल तब होता है आपके लिए जब हमें ये पता होता है कि क्या चाहिए हमें बोर्ड में बस अगर ये पता नहीं है हमें कि इसका रोल क्या है क्यों चाहिए क्या करती है ये तो थोड़ा सा मुश्किल होगा फिर तुक्के में हम चलाएंगे और तुक्का जो है लेटेस्ट बोर्ड के लिए बहुत ज्यादा डेंजरिस है ठीक है तो इस क्रिस्टल के बारे में मैं एक पॉइंट और आपके साथ शेयर जरूर करना चाहूंगा वह यह कि जो अभी चौकोर वाले प्रोसेसर आ रहे हैं यानि जिसको आप बोलते हैं डूएल कोर सेलरॉन उसमें यह 19 सिस्टम क्लॉक में जसे यहाँ पर अभी 24 मेंच लगी हो गी चौईस यह पचीस लगी होती है वह अप अप propor आप यह वाली क्रिस्टल क्लॉक होगी हो 19 मेगा हर्ट्स आपको यूज मिलती है तो यह मेरे पास will किसले इसको मैं यूज कर रहा हूं तो यह जो अर टीसी कि की यह 32 kHz की है 32.768 और इसके पास दो कैपिस्टर लगे होते हैं जिसे की रिजोनेंट कैपिस्टर कहते हैं और इसके पास एक 10 मेगा ओम की रिज्टर होगी जो इनपुट और आटपुट टर्मिनल के बीच महोगी यानि ओपन होती है यह हमें अगर इनपुट पर मिलेगी तो इनपुट पर देखेंगे तो सौतूत फॉर्म मिलेगा और आपको सानस्रोडल मिलेगा और इसकी इंपलिचूट बड़ी भी मिलेगी तो यह क्या करता है इसके इंपलिचूट को मैंगनिफाय कर देता है तो अगर आपको जानना है कि पूरा कंसेट अर्टी सिक्शन का और पी-सी-एच कैसे कम्मुनिकेट करता है आयो के साथ तो आप दिये ओवे नंबर पर ज़रूर कॉंटेट करिए वाटस अप करिए तो ज्याद अच्छा है चुकि अभी लोड बहुत ज्यादा है हम लोगों के पास मेरे पास और दिल्दाव सार के पास भी चुकि अभी ऑनल अब पर जो चीज आपको दिखा रहा था पहले अब मैं फिर वही चीज दिखाऊंगा क्या ये सही हुआ या नहीं अगर हमें 32 किलो हर्ट मिलेगी तो मैं अन करने के अभी ट्राय नहीं करूंगा यानि अन करना भी फादेमन नहीं होगा चुकि हमें ये बात तो पता चल च लोग हैं जिसके पास हो सकता ये डाग्राम हो मेरे पास तो नहीं है तो मैं तुक्के से चेक करूंगा ये इसको मैं मान रहा हूँ एक नमबर पिन और अभी मैंने सिर्फ पावर लगाया है और अब अब इस पर इसे मैं सेट करता हूं टेस्ट मॉड पर तो अब देखिए ये मुझे 32 kHz frequency अब ये दे रहा है ठीक है ये तो मैं input चेक कर रहा हूं चुक्की देखिए तो आप फॉर्म जो ना इसको मैं हटा देता हूं करसर को ठीक है कर रहा हूं ग्रॉंड की मैं दूरी बहुत ज्यादा है वायर मैंने बहुत ज्यादा यूज कर रखा है और एक तो दूसरी बात यह है कि ये एक entry-level का डियसो है जो की ठीक काम चलाने के लिए सही है अगर इससे अच्छा चाहिए आपको तो 2 GHz पर सेकंड आप लीजे या आप क्या करिए 200 MHz रे लीजे तो अगर आप टाइम डिविजिन को 2 GHz पर सेकंड करेंगे तो डियसो आपकी काफी कॉस्टली हो जाएगी तो आप 200 MHz एक सही प्राइस में ले सकते है तो इंट्री लेवल में ये 20-22,000 का डियसो होता है जिसको आपको जरूर यूज करना च के साथ साथ reset और signal की भी जरूत होती है तो अगर आप सिर्फ अभी तक पावर लेवल पर काम करते हैं reset लेवल और signal लेवल पर अगर आप जाना चाहते हैं तो आप div number पर contact करिए इंशालला आप भी आराम से सीख जाएंगे तो अब चलिए इसका हम चिक करते हैं output तो ये दे आप जी भागे उचलेगा नहीं है और इसको मैं तोड़ा time इसको जैसे देखना है आप इसको वैसे देख सकते हैं जैसे चाहेंगे आप इसको देख सकते हैं ये दिके कट रहा था इसलिए मैंने इसको ऐसा किया फिर से मैं इसको auto पकर देता हूँ तो normal जैसे दिखा रहा है पर देखा रहा है तो इसको मैं manually adjust कर सकता हूँ अभी मैं आपको manually adjust करके भी देखा हूँगा ऑपको छोटा देखना है बड़ा देखना है किस time के साथ किस frame के साथ देखना है तो तो अब देख सकते हैं यह इसका वेफ़ॉर्म है सानसोडल वेफ़ॉर्म है 32 KHz फ्रिक्वेंसी है यह मुझे चाहिए था अगर अगर यह ना मिले तो आपका बोर्ड आप समझ लीजे कि उसकी हार्ट नहीं चल रही है अगर हार्ट नहीं हो तो वह complete date है यह तीनों का combination कैसे कि आपका board ठीक होगा अगर power level पर आप बहुत अच्छा साथ इंगि तो तो that is not only enough, वही काफी नहीं है, कि 3-5 बना लेंगे तो बहुत ठीक हो जाएगा, या आयो चेंज कर लेंगे तो बहुत ठीक हो जाएगा, पहले आपको यह समझना पड़ता है, कि reset क्या है और क्यों है, और वह चिक कैसे होती है, दूसरी बात यह है, कि signals का एक अपना important है, मतब इसका importance क्या है, कि वह एक जब किसी चीज से बात करती है, तो वह उसका एक time frame होता है, कि कितना देर वह read करेगी, कितना देर वह write करेगी, यह सारी चीज़े आपको हमारे training module में ही मिलेगा, तो आप उसका भी video हम से ले सकते हैं, DAV number पर contact करके, तो अब मुझे तो सारी चीज frequency भी मिल रही है, अब मैं इसमें power डालता हूँ, consumption तो वही है, अब on करके देखते हैं, तो यह मैंने इसको on किया, तो यह देखे, बहुत ज्यादा मेनत की भी ज़रूत नहीं पड़ी, और बहुत ही easy case था, हलांकि वह सारी चीज़े आपके लिए easy होगी, जिसे आप समझते हैं, जिसे अगर आप DC-IN में 19-volt होटी तो वह आपके लिए easy होगा, इतना वीडियो हम लोगों ने डाला है, और मेरे बहुत सारे कलीग ने और बहुत सारे फ्रेंड ने डाला है, वीडियो यूट्यूब पर, वह देख करके भी आप, और करते-करते भी तो आप हैविचल ह हो गया है, तो 19-volt को बनाने में तो अब जरा भी तकलीफ नहीं होती किसी को, तीन-पांच भी हम लोगों ने ये कोशिश की है कि इतना वीडियो डाला है कि वह भी आपको अप ट्रिब अगरे भी तो आप कॉमन हो गया बात, पहले तो ट्रिब की कोई बात भी नहीं करते थ कि क्या होनी चाहिए अब जिसे मैं आप से पूछों कि जो प्रोसेशर होती है, प्रोसेशर के पास प्रिक्वेंसी होती है वो कितनी होती है और किस सिंगनल के थरू जाती है ज्यानि PCS से अगर हम किसे एक ऐसे बोर्ट के बारे बात करूंए कि जो कि य blueberry है ए तो इसके अन एक frequency की requirement है वो frequency क्या है अब जरूर comment करिएगा वो frequency क्या है और वो किस signal के थूर यहां जाती है PCA से जाती है CPU के पास वो signal का नाम अगर आप जानते हैं को जरूर बताईए क्योंकि यह चीज़े common नहीं है क्योंकि आपने भी बहुत सारे video देखे होंगे लोग आपके साथ यह discuss नहीं करते हैं इसलिए आपको भी पता नहीं होगा यह बाते आपको trip के बारे में भी लोग पहले कम बात क्या करते थे जब से दिलार सर ने और हम लोगों ने effort किया उसके बारे में समझ करके लोगों को बताया तो अब common हो गई कि trip पर voltage मिल रही है कि न समझते हैं तो वह शेयर नहीं करते होंगे शायद यह बात भी हो सकती है वह एक top secret में से होगा लेकिन आपको समझने की जरूर हो थे कि प्रोसेसर को चलने के लिए एक certain frequency की requirement है वह frequency कैसे मिल रही है इसे और किस signal कि तुरू मिल रही है अगर यह बात आप जानते है तो जरू जरूर लिखे ताकि लोगों को भी पता चले नहीं तो इंशाला कभी मेरे पास वैसा case आएगा तो मैं आप इस अपने बना करके जरूर पेश करूंगा ठीक है सिर्फ बॉलने से कुछ नहीं होगा मैं आपको देखा होंगा कि वह कैसे काम करता है तो यह सारी चीजे हैं जो बता दो इसके अंदर तो यह board on तो हो रहा है अब हम लोग चलते हैं देखते है कि क्या यह डिस्पले आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो इसके लिए मैं इसको डिय पर लगा दिया है मैंने usb और अटो मैं तो यह अन हो गया है और सीमोस बैटी भी लगा गया है चली कोई यह नहीं मेरे पास दिस्प्ले केवल नहीं है इसका नहीं तो मैं आपको इसक्रीन पर दिखा यह था तो आपने भी देखा हालत की अच्छी बात है कि इसने मुझे दिस्प्ले के साथ ही भेजा है बोड और रैम के साथ ही भेजा है तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि मैं उनका देखना ज्यादा प्रेफर करते हूं यह देख सकते हैं कि इस दिस्प्ले आ चुका है successfully connected तो उन लोगों का लैप्टॉप देखना और बोड देखना ज् लिए नहीं तो फिर वेटिंग लिस्ट पर जैसे देख सकते हैं उदर वो सब वेटिंग लिस्ट पर है ठीक है बाकी यह सब एतना लोड है मुझे भी करना है लोड ज्यादा भी है क्योंकि online और work from home चल रहा है तो लोग को जो है एक given time में ही कुछ लोग चाहते है कि एक दि है कि हमारे गर में बच्चे लोग पढ़ते हैं online तो उसे भी जरुत होती है laptop की लेकिन यह सब के लिए possible नहीं है चुकि एक साथ तो मैं सारे चीज़ नहीं कर सकूंगा तो आपने देखा दोस्तों कि कैसे इसे हमने diagnose किया आप को मैं यह नहीं बोलूँगा कि यह बहुत भा चुके हैं जो आप expect करते हैं बोट से और अगर आपको उसका information है तो वो आपके लिए कभी भारी नहीं हो सकता है अब सबसे अच्छी बात यह जिसे आपने देखा कि पांच मिनट लगा इसको repair करने में तो यही time लगना चाहिए क्यों temper कर रहे हैं क्यों ठीक है कप करते हैं अभी हमने crystal change किया crystal change करने के बाद RTC की जितनी भी inputs होती है अगर मैं वो सारी चेक कर लो उसके बाद हमें अगर वो सारी चीज अगर सही मिल रही हो तब मेरे पास कोई चाहरा नहीं बसता है सिवाए इसके कि IC अपनी output नहीं दे लिए तो मुझे पता है कि वहां से मुझे current generate करवाना है तो अब temper करके आप देख सकते हैं unnecessary temper करना यानि ऐसे case में जिसमें crystal खराब हो सकती है किसी में IO खराब हो सकती है अब जिसे example के लिए IO को अगर 32 kilo hertz ना मिले ठेक है तो उसमें IO भी खराब हो सकती है उसमें PCH भी तो खराब हो सकती है तो कोई level नहीं बहु सकते है क कि यह खराब होगी इसलिए मैं फोन पर और WhatsApp पर बहुत कम प्रिफर करता हो कि जबाब दूँ कि अगर आप बोलते हैं कि मेरा laptop में charging नहीं हो रही है तो charging का तो 12 गंटे का वीडियो हमने बनाया है हम कैसे बता देंगे आपके पास बोड़ है आप काम कर रहे हम कैसे बता दे अगर आपको जान गया है तो आपको पर तकलीफ नहीं होगी बागी तो है सारे दॉकमेंट है वह पढ़ना पड़ेगा अपडेट करना पड़ेगा पहले नोक्या गया यूज करते थे आप स्मार्ट मोवैल यूज कर रहे हैं अगर यूजर आप इतना ज्यादा अपग्रे होना पड़ेगा DDR3 से DDR4 मोवाने के लिए क्या चेंज़ेस आए हैं कस्टमर थोड़ी बताएगा आपको ये वात ये तो आपको बताना है कि उसमें क्या चेंज़ेस आए हैं क्या नई वल्टेज क्या नई सिखनल आई है पहले आयो प्रोग्राम नहीं होती थी अब आप प् तो अगर पसंद आया तो जरूर इसे लाइक करिए और अपने common groups में शेयर जरू करिए ताके दूसरे भी इसका advantage उठा सके और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो जरूर इसे subscribe करिए और bell icon को जरूर दवाईए ताके हम लोग हर हफ़ते एक video डालते हैं और जो आपके फाइदे के लिए होता है तो चले दोस्तों मिलते हैं आगले हफ़ते थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो बाई बाई